भैया जैसे कि आपने थंबनेल और टाइटल पर पढ़ ही लिया होगा, इस वीडियो में आपको Assam Rifles की जो भर्ती आई है उसके नोटिफिकेशन से रिलेटेड सभी जानकारी मिल जाएगी, वो भी हिंदी में। वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको अपने साथ रखने पड़ेंगे इस फॉर्म को भरने से पहले, इसकी भर्ती का पूरा प्रोसेस क्या होने वाला है, कब कई लोगों को समस्या होती है कि भैया इसमें पहले फिजिकल होगा, रिटर्न एग्जामिनेशन होगा या फिर मेडिकल वगैरह होगा। साथ में कौन कौन इसके फॉर्म को भर सकता है, क्या एजुकेशन Qualification होनी चाहिए किस पोस्ट के लिए, किस स्टेट में कितनी क्या वैकेंसी आई है, पूरी जानकारी आपको इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड डिटेल में मैं बताऊंगा। तो इसके लिए सबसे पहले तो हम चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और ओपन कर लेते हैं इसके नोटिफिकेशन को। जैसे कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, यहाँ पर मैंने www.formjankari.com को ओपन कर लिया है, जिसमें मैं Assam Rifle technical and tradesman rally 2021 वाली पोस्ट पर आ गया हूँ। यहाँ पर आपको Assam Rifles से रिलेटेड काफी सारी जानकारियां मिल जाएंगी, जिसको हमने डिटेल में यहाँ पर बता रखा है। जैसे कि एज लिमिट किस पोस्ट के लिए क्या मांगी गई है, कब से इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट किए गए हैं, कब इसकी लास्ट डेट है, किस ग्रुप में या फिर किस पोस्ट पर कितनी क्या फीस लग रही है, यहाँ पर बेसिक डॉक्यूमेंट क्या क्या आपको जरूरत पड़ सकती है जब आप इसका फॉर्म को फिल करें। और नीचे आपको स्टेट वाइज यहाँ पर वैकेंसी का पता चल जाएगा किस स्टेट में कितनी क्या वैकेंसी है। अगर आप इसकी डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो आप इसके नीचे यहाँ पर लिंक दे रखी है हमने, इस पर क्लिक कर सकते हैं तो आपको डिटेल में एक पीडीएफ मिल जाएगी जिसमें डिटेल में इस बारे में जानकारी दे रखी है कि किस स्टेट में किस पोस्ट में कितनी क्या वैकेंसी है। इसके नीचे आपको एज लिमिट की जानकारी मिल जाएगी, क्या एज लिमिट आपकी होनी चाहिए इसके फॉर्म को फिल करने के लिए। और साथ में अगर आपको एजुकेशन Qualification की डिटेल चाहिए तो यहाँ पर एजुकेशन Qualification के हिसाब से भी डिटेल दे रखी है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्रिज एंड रोड यानी कि मेल एंड फीमेल वाली जो पोस्ट आई है उसमें आपके पास कम से कम टेंथ होनी चाहिए, साथ में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग का, ब्रिज एंड रोड का, और इसी की फीस दो सौ रुपए लग रही है यहाँ पर। इसके बारे में मैं आपको सबसे पहले ले चलता हूँ नोटिफिकेशन के, वहां पर आपको डिटेल में समझाते हैं इसके बारे में। जब आप इसको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि भैया सबसे पहले यहाँ पर पीएसटी होगा यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, उसके बाद पीईटी होगा, फिर रिटर्न एग्जामिनेशन होगा आपका, फिर इसके बाद ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा यानी कि स्किल टेस्ट होगा आपका, उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, फिर मेरिट लिस्ट आएगी। डिटेल में आपको जानकारी आगे बताएंगे कि पीएसटी में क्या होगा, पीईटी में क्या होगा। लेकिन नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के लिए हम आ जाते हैं सबसे नीचे इंपॉर्टेंट लिंक्स वाले सेक्शन पर। यहाँ पर आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए भी लिंक मिल जाएगी और साथ में नोटिफिकेशन वगैरह डाउनलोड करने के लिए भी लिंक दे रखी है हमने। तो कर लेते हैं इसकी नोटिफिकेशन को डाउनलोड। अब भैया यहाँ पर नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है हमने। अब डिटेल में समझाते हैं क्या क्या जानकारी इसकी नोटिफिकेशन में दे रखी है। जैसे कि आपको पता होगा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो भरना स्टार्ट हुए हैं वो 11 सितंबर 2021 से स्टार्ट कर दिए गए हैं और इस फॉर्म को फिल करने की लास्ट डेट है 25 अक्टूबर 2021 रात को ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक, यानी कि रात को 12 बजे ही मान लीजिए आप। और इस रैली की जो भर्ती की जाएगी वो 1 दिसंबर 2021 से की जाएगी। टोटल इसमें ग्रुप बी की पोस्टें हैं और ग्रुप सी की पोस्टें हैं। जानकारी आपको आगे बताएंगे कि ग्रुप बी में कौन कौन सी पोस्टों को रखा गया है और ग्रुप सी में किस पोस्टों को रखा गया है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर 1230 वैकेंसी आई है। लेकिन यहाँ पर सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट बात है जो आपको ध्यान रखनी है इसके फॉर्म को फिल करने से पहले, वो है आप जिस स्टेट से फॉर्म फिल करना चाहते हैं उस स्टेट का आपके पास मूल निवासी होना कंपलसरी है। अगर आपके पास मूल निवासी नहीं है तो आप सबसे पहले मूल निवासी बनवाइए अपना खुद का, क्योंकि यहाँ पर उम्र 18 साल से 23 साल के बीच में मांगी गई है। तो अगर आप 18 साल से 23 साल के बीच में हो चुके हैं तो आपके पास आपका खुद का मूल निवासी होना चाहिए, तभी आप इसको फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे।
अगर मूल निवासी नहीं है तो सबसे पहले आप मूल निवासी के लिए अप्लाई कर दीजिए और मूल निवासी जब आपके हाथ में आ जाए उसके बाद ही आप फॉर्म को अप्लाई कीजिए। नहीं तो अगर आपने पहले इस फॉर्म को अप्लाई कर दिया और बाद की डेट का मूल निवासी बना हुआ हो तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको निकाला भी जा सकता है। फॉर्म को फिल करते टाइम जो भी आप मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी लगाएं वो आपकी चालू होनी चाहिए जब तक इसकी भर्ती ना हो जाए, क्योंकि जितनी भी जानकारी आएगी वो ईमेल आईडी और एसएमएस के थ्रू ही आएगी। और ऐसा मोबाइल नंबर लगाएं जिसपे डीएनडी एक्टिवेट ना हो। कभी कभार क्या होता है डीएनडी एक्टिवेट होती है तो काफी सारे मैसेज आ नहीं पाते हैं आपके पास। और ध्यान से आपको इस फॉर्म को फिल करना है क्योंकि इसमें कोई भी मिस्टेक हो जाती है अगर आपसे तो इसमें कोई भी चेंज, करेक्शन या फिर मॉडिफिकेशन नहीं किया जा पाएगा फॉर्म सबमिट होने के बाद। और लास्ट डेट तक अगर फॉर्म को नहीं भर पाते हैं तो इसके बाद भी ये लोग क्या कर पाएंगे। अगर आपने फॉर्म लास्ट डेट तक फिल ही नहीं कर पाया, आप बैठे ही रहे घर पे, तो फिर ये क्या कर लेंगे। तो ये लास्ट डेट का आपको इंतजार नहीं करना है क्योंकि लास्ट डेट पे इसकी साइट हंड्रेड परसेंट बिजी होने वाली है। तो आपको पहले से ही एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए तैयार रहना है और जैसे ही थोड़ी बहुत आपको इसकी साइट खुली मिले तुरंत इसका फॉर्म फिल कर दीजिए। बात करते हैं इसमें एप्लीकेशन फीस की और साथ में किस ग्रुप में कौन सी पोस्ट है। तो सबसे पहले हम देखते हैं ग्रुप बी के लिए। तो ग्रुप बी में यहाँ पर ब्रिज एंड रोड पोस्ट रखी गई है सिर्फ, जिसकी एप्लीकेशन फीस आपको दो सौ रुपए देनी पड़ेगी अगर आप इसमें फॉर्म फिल करेंगे। और ब्रिज एंड रोड की पोस्ट को छोड़कर बाकी सभी जितनी भी पोस्टें हैं इसमें उन सभी को ग्रुप सी में रखा गया है। और अगर आप ग्रुप सी के लिए फॉर्म फिल करेंगे तो आपको सौ रुपए चार्ज देना पड़ेगा। और ये जो चार्ज कटेगा वो यहाँ पर एसबीआई का एक अकाउंट नंबर दिया गया है, इसमें आपको भेजना पड़ेगा। उसके बाद उसका जो चालान जनरेट होगा उसको आपको अपलोड करना पड़ेगा। और जितने भी डॉक्यूमेंट निकले इसके साथ वो सभी आपको साथ में रखने पड़ेंगे। जब आप इसकी फिजिकल वगैरह के लिए जाएंगे तो वहां पर आपको ले जाने पड़ेंगे। अगर कोई भी डॉक्यूमेंट वहां पर नहीं पाया जाता है तो आपको वहां से भगा दिया जाएगा। सिर्फ S C S T candidate, female candidate और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट को कोई भी फीस यहाँ पर नहीं देनी है। और जितने भी कैंडिडेट की फीस यहाँ पर कट रही है, यानी कि जो बचे हुए कैंडिडेट हैं जिनकी फीस कट रही थी, वो अगर एक बार फीस कटवा देते हैं तो उसके बाद उनकी फीस रिफंड भी नहीं की जाएगी। उसके बारे में जानकारी आपको इसके आगे आने वाले नोटिफिकेशन में मिल जाएगी, जो कि इसी वेबसाइट पर पब्लिश किए जाएंगे। यहाँ पर आपको कोई भी ऑनलाइन एप्लीकेशन में सेंटर चूज करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, लेकिन सेंटर जो रहेंगे वो यहाँ पर कुछ सेंटर दे रखे हैं, इनमें से कोई भी रखा जा सकता है। कोई भी ऐसा कैंडिडेट है जिसकी फीस नहीं कट रही है, या फिर यूं कहूँ तो S C S T candidate है, ओबीसी कैंडिडेट है या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है, तो जब भी वो भर्ती देखने जाए उसको अपना जो भी कैटेगरी में वो आता है उसका सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा, चाहे वो पीईटी के लिए जाए, पीएसटी के लिए जाए या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो। अगर कोई फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट है तो वो इस फॉर्म को नहीं भर सकता है। अब बात करते हैं भैया जिसका आपको इंतजार था, एज लिमिट की, क्योंकि काफी सारे बच्चे, जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में ही बता दिया था, यहाँ पर ओवर एज भी हो सकते हैं, क्योंकि इन्होंने जो एज लिमिट रखी है वो 18 साल से 23 साल के बीच में रखी है। और ये एज लिमिट सिर्फ जनरल के लिए रखी गई है, यानी कि अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं, जनरल कैटेगरी में आते हैं, तो आपको यहाँ पर एज लिमिट दी गई है 18 साल से 23 साल के बीच में आपकी उम्र है 1 अगस्त 2021 को, तो ही आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। यानी कि आप 1 अगस्त उन्नीस से लेकर 1 अगस्त 2003 के बीच में पैदा हुए हों तो ये आप इसके फॉर्म को भर पाएंगे। लेकिन भैया कुछ वैकेंसीज में यहाँ पर एज लिमिट 18 साल से 25 साल के बीच में भी दे रखी है, तो उसके बारे में हम आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं एज रिलैक्सेशन की। तो यहाँ पर एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 5 साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है और कुछ एज रिलैक्सेशन यहाँ पर एक्स सर्विसमैन वगैरह और जो Assam Rifles में पहले से काम कर चुके हैं उनके लिए भी दिया गया है। अब हम बात करते हैं अगर आप इसकी भर्ती देख रहे हैं या देखना चाहते हैं तो कितनी यहाँ पर हाइट मांगी जा रही है, क्या चेस्ट का साइज मांगा जा रहा है। तो सिर्फ क्लर्क और पीए को छोड़कर, यानी कि क्लर्क वाली पोस्ट को छोड़कर और पीए वाली पोस्ट को छोड़कर सभी पोस्टों के लिए अगर आप जनरल मेल कैंडिडेट हैं तो आपकी हाइट कम से कम 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपकी हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। और मेल कैंडिडेट के लिए चेस्ट का साइज 80 सेंटीमीटर नॉर्मल रखा गया है और एक्सपेंड करके यहाँ पर 85 सेंटीमीटर दिया गया है और कुछ यहाँ पर छूट भी दे रखी है, तो अगर आप इनमें से किसी कैटेगरी में आते हैं तो आप इसको देख सकते हैं। और अगर आप क्लर्क में या फिर पीए की पोस्ट में फॉर्म फिल कर रहे हैं तो यहाँ पर मेल कैंडिडेट के लिए हाइट 165 सेंटीमीटर बताई गई है, फीमेल कैंडिडेट के लिए हाइट 155 सेंटीमीटर बताई गई है। चेस्ट का साइज यहाँ पर 77 सेंटीमीटर बताया गया है नॉर्मल और एक्सपेंड करके यहाँ पर 82 सेंटीमीटर बताया गया है। और ऐसे ही यहाँ पर कुछ रिलैक्सेशन वगैरह दिया गया है जैसा कि ऊपर दिया गया था, जिसमें आपको गोरखा, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, आसाम, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर, लेह लद्दाख के रीजन के लिए रिलैक्सेशन नजर आ जाएगा। और साथ में एसटी कैंडिडेट हैं तो उनके लिए भी रिलैक्सेशन यहाँ पर मिल जाएगा। तो भैया ये तो बात हुई पीएसटी की। अब बात करते हैं पीईटी की, यानी कि फिजिकल में आपका क्या होगा। तो अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपको करनी पड़ेगी 5 किलोमीटर की रनिंग, जिसका टाइम रहेगा 24 मिनट का। और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको 1600 मीटर की रनिंग करनी पड़ेगी, जिसका टाइम दिया जाएगा यहाँ पर 8.5 मिनट का। लेकिन अगर आप लद्दाख रीजन के निवासी हैं और मेल कैंडिडेट हैं तो आपको 1600 मीटर की रनिंग करनी पड़ेगी, जहां पर टाइम दिया जाएगा यहाँ पर 6.5 मिनट का। और अगर आप लद्दाख रीजन की फीमेल कैंडिडेट हैं तो 800 मीटर की आपको रनिंग करनी पड़ेगी, टाइम दिया जाएगा आपको 4 मिनट का। इसके बाद आप लोगों का होगा रिटन टेस्ट। रिटन टेस्ट होगा 100 नंबर का, जिसमें जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को पास करने के लिए 35% चाहिए होगी। और अगर आप एससी, एसटी, ओबीसी कैंडिडेट हैं तो 33% नंबर लाने पड़ेंगे आपको। और अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है, जिसमें एनसीसी सी सर्टिफिकेट अगर आपके पास हो तो आपको 5 नंबर की छूट दी जाएगी। और अगर आपके पास एनसीसी बी ग्रेड सर्टिफिकेट है उस तो आपको 3 नंबर की छूट दी जाएगी। एनसीसी ए ग्रेड सर्टिफिकेट के लिए 2 नंबर की छूट दी जाएगी। जितनी यहाँ पर कुल वैकेंसी है, यानी कि 1230 वैकेंसी के आसपास है यहाँ पर, तो रिटन टेस्ट में इसके 4 गुने बच्चों को बुलाया जाएगा। इसके बाद उन कैंडिडेट का ट्रेड यानी कि स्किल टेस्ट लिया जाएगा जो कि क्लर्क और पीए की पोस्ट पर फॉर्म भर रहे हैं। लेकिन इसके लिए कोई भी नंबर उन लोगों को नहीं दिया जाएगा, ये सिर्फ आपको पास करना कंपलसरी है। फिर इसके बाद आपका मेडिकल चेकअप वगैरह रहेगा और उसके बाद आपकी मेरिट आ जाएगी। तो भैया ये तो बात होगी टोटल एग्जामिनेशन प्रोसेस की, यानी कि कैसे कैसे आपको ज्वाइनिंग मिलेगी इसमें। अब यहाँ पर बात करते हैं ट्रेड वाइज क्या आपके पास Qualification होनी चाहिए, कितनी आपकी एज लिमिट रखी गई है। तो भैया अगर आप ब्रिज एंड रोड वाली पोस्ट के लिए फॉर्म फिल करते हैं, जिसमें मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं, इसमें एजुकेशन मांगी गई है कम से कम आप 10th के पास होने चाहिए, इसके साथ में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग का किसी भी यूनिवर्सिटी से, ब्रिज एंड रोड का।
और एज लिमिट इसमें बताई गई है अठारह साल से तेईस साल। अब बात करते हैं क्लर्क की पोस्ट के लिए, तो इसमें भी male and female candidate form fill कर सकते हैं, जिसमें रैंक दी जाएगी आपको हवलदार की और इसमें फॉर्म फिल करने के लिए आपकी ट्वेल्थ कंप्लीट होनी चाहिए। साथ में इसमें स्किल टेस्ट रहेगा जो कि आपकी टाइपिंग रहेगी इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट की और हिंदी टाइपिंग रहेगी इसमें 30 वर्ड पर मिनट की कंप्यूटर पर। एज लिमिट इसमें 18 साल से 25 साल दी गई है। पर्सनल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए बात करें तो इसमें भी मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं। रैंक इसमें दी जाएगी वारंट ऑफिसर की। एजुकेशन Qualification की बात करें तो इसमें भी ट्वेल्थ पास आपको कम से कम होना चाहिए और स्किल टेस्ट इसमें भी दिया जाएगा, जिसमें डिक्लेरेशन आपकी रहेगी, टाइम दिया जाएगा यहाँ पर दस मिनट का और आपको लिखने पड़ेंगे अस्सी वर्ड पर मिनट और ट्रांसक्रिप्शन टाइम दिया जाएगा पचास मिनट का इंग्लिश के लिए, पैंसठ मिनट का हिंदी के लिए कंप्यूटर पर। एज लिमिट इसमें भी अठारह साल से पच्चीस साल की दी गई है। बात करें इलेक्ट्रिकल फिटर सिग्नल के लिए तो इसमें मेल कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं। रैंक रहेगी राइफलमैन की। एजुकेशन Qualification कम से कम टेंथ पास होनी चाहिए आप, साइंस, मैथ और इंग्लिश सब्जेक्ट होनी चाहिए आपकी टेंथ में। एज लिमिट यहाँ पर अठारह साल से तेईस साल रखी गई है। लाइनमैन फील्ड के लिए बात करें तो इसमें भी मेल कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं। रैंक जो रहेगी इसमें राइफलमैन की रहेगी। एजुकेशन Qualification टेंथ पास मांगी गई है आपसे। साथ में आपके पास इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट सर्टिफिकेट होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का। एज लिमिट की बात करें तो इसमें भी अठारह साल से तेईस साल की एज लिमिट बताई गई है। इंजीनियर इक्विपमेंट मैकेनिक के लिए मेल कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं। रैंक इसमें भी राइफलमैन की रखी गई है। एजुकेशन Qualification इसमें टेंथ पास मांगा जा रहा है और साथ में आपके पास इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट सर्टिफिकेट होना चाहिए इंजीनियर इक्विपमेंट मैकेनिक ट्रेड का। एज लिमिट यहाँ पर 18 साल से 23 साल के बीच में रखी गई है। अगर आप इलेक्ट्रीशियन मैकेनिक व्हीकल के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी मेल कैंडिडेट आपको होने चाहिए। साथ में आपको रैंक मिलेगी जो राइफलमैन की रहेगी। एजुकेशन Qualification की अगर हम बात करें तो आपको टेंथ कंप्लीट होनी चाहिए आपके पास और साथ में इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास मोटर मैकेनिक का। यहाँ पर जो इतने भी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग सर्टिफिकेट यानी कि आईटीआई है, ये आपके पास आईटीआई की डिग्री होनी चाहिए मोटर मैकेनिक से। अठारह साल से तेईस साल के बीच में आपकी उम्र होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं इंस्ट्रूमेंटल रिपेयर का। इसमें भी आप मेल कैंडिडेट होने चाहिए। रैंक इसमें रहेगी हवलदार की। एजुकेशन Qualification इसमें ट्वेल्थ पास मांगी जा रही है और साथ में आपके पास आईटीआई होनी चाहिए इंस्ट्रूमेंटेशन से। उम्र इसमें रखी गई अठारह साल से तेईस साल के बीच में। व्हीकल मैकेनिक की पोस्ट के लिए मेल कैंडिडेट आप होने चाहिए। इसमें रैंक जो रहेगी राइफलमैन की रहेगी। एजुकेशन Qualification इसमें टेंथ पास मांगा जा रहा है। इसमें सब्जेक्ट आपके पास होनी चाहिए इंग्लिश, मैथमेटिक्स, साइंस और साथ में डिप्लोमा या फिर आईटीआई होनी चाहिए आपके पास। एज लिमिट इसमें भी अठारह साल से तेईस साल के बीच में रखी गई है। बात करते हैं आप होल सटर। इसके लिए भी अगर आप मेल कैंडिडेट हो तो फॉर्म फिल कर पाएंगे। राइफलमैन की आपकी रैंक रहेगी। एजुकेशन Qualification टेंथ पास मांगी जा रही है आपसे और साथ में आपके पास आईटीआई होनी चाहिए। उम्र इसमें अठारह साल से तेईस साल के बीच में दे रखी है। इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट के लिए अगर आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो भी आप मेल कैंडिडेट होने चाहिए। राइफलमैन की आपकी रैंक रहेगी। एजुकेशन Qualification इसमें टेंथ पास मांगी जा रही है। साथ में आपके पास आईटीआई होनी चाहिए। उम्र आपकी अठारह साल से तेईस साल के बीच में रखी गई है। प्लम्बर की पोस्ट के लिए अगर आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो भी आप मेल कैंडिडेट होने चाहिए। रैंक जो इसमें दी गई है वो राइफलमैन की रहेगी। एजुकेशन Qualification आपकी टेंथ पास होनी चाहिए और साथ में आपके पास आईटीआई होनी चाहिए प्लम्बर की ट्रेड से। एज लिमिट यहाँ पर अठारह साल से तेईस साल के बीच में रखी गई है। सर्वेयर की पोस्ट के लिए अगर आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो मेल कैंडिडेट आप होने चाहिए। साथ में रैंक जो यहाँ पर दी गई है वो हवलदार की दी गई है। एजुकेशन Qualification आप टेंथ पास होने चाहिए और साथ में आपके पास आईटीआई भी होनी चाहिए सर्वेयर की ट्रेड से। उम्र यहाँ पर बीस साल से अट्ठाईस साल के बीच में रखी गई है। यहाँ पर फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए दोनों ही मेल कैंडिडेट और फीमेल कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं।
रैंक जो यहाँ पर रहेगी वारंट ऑफिसर की रहेगी। एजुकेशन Qualification यहाँ पर ट्वेल्थ कंप्लीट मांगी जा रही है, साथ में आपके पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए फार्मेसी से, और एज लिमिट यहाँ पर बीस से पच्चीस साल के बीच में दी गई है। एक्सरे असिस्टेंट की पोस्ट के लिए मेल कैंडिडेट आप होने चाहिए, साथ में जो रैंक रहेगी आपकी वो हवलदार रहेगी। एजुकेशन Qualification में आपसे ट्वेल्थ पास मांगी जा रही है, साथ में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए रेडियोलॉजी से। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर अठारह साल से तेईस साल एज लिमिट रखी गई है। वाराणसी फील्ड असिस्टेंट की बात करें अगर हम तो आप मेल कैंडिडेट होने चाहिए। यहाँ पर रैंक जो रहेगी वो वारंट ऑफिसर की रहेगी। एजुकेशन Qualification ट्वेल्थ पास आपसे मांगी जा रही है, साथ में दो साल का डिप्लोमा सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास वारंट साइंस से। एज लिमिट यहाँ पर इक्कीस साल से तेईस साल के बीच में रखी गई है। फीमेल सफाई वाले के लिए बात करें अगर हम तो आप फीमेल कैंडिडेट होनी चाहिए तो ये आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। यहाँ पर रैंक जो आपको मिलेगी वो राइफल वोमेन की मिलेगी। एजुकेशन Qualification आप टेंथ पास होने चाहिए, उम्र आपकी होनी चाहिए अठारह साल से पच्चीस साल के बीच में। बार्बर की ट्रेड के लिए आप मेल कैंडिडेट होने चाहिए, रैंक जो आपकी रहेगी वो राइफल मैन की रहेगी। एजुकेशन Qualification टेंथ पास आप होने चाहिए, एज लिमिट जो रहेगी वो अठारह साल से तेईस साल के बीच में रहेगी। कुक की ट्रेड के लिए भी आप मेल कैंडिडेट होने चाहिए, राइफल मैन की रैंक आपको दी जाएगी। एजुकेशन Qualification आपकी टेंथ कंप्लीट होनी चाहिए, अठारह साल से तेईस साल के बीच में आपकी उम्र रहेगी। मसैलची की पोस्ट के लिए आप मेल कैंडिडेट होने चाहिए, रैंक जो आपकी रहेगी राइफलमैन की रहेगी। एजुकेशन Qualification आपकी टेंथ पास मांगा जा रहा है। एज लिमिट यहाँ पर दी गई है अठारह साल से तेईस साल के बीच में। मेल सफाई के लिए आप मेल कैंडिडेट होने चाहिए, रैंक यहाँ पर जो दी जाएगी वो राइफलमैन की दी जाएगी। एजुकेशन Qualification आप टेंथ पास होने चाहिए, एज लिमिट यहाँ पर रहेगी अठारह साल से तेईस साल के बीच में। अब नीचे आपको जो वैकेंसी की डिटेल दे रखी है वो स्टेट वाइज दे रखी है। अगर आप अंडमान निकोबार में फॉर्म फिल करना चाहते हो तो यहाँ पर कितनी क्या वैकेंसी है, आंध्र प्रदेश में फॉर्म फिल करना चाहते हो तो यहाँ पर किस पोस्ट में कितनी क्या वैकेंसी है, आप यहाँ पर डिटेल में देख सकते हैं। ऐसी आपको हर स्टेट के हिसाब से अलग अलग वैकेंसी की डिटेल मिल जाएगी। जैसे कि अगर आप मध्य प्रदेश के निवासी हैं तो यहाँ पर मध्य प्रदेश में किस ट्रेड में कितनी क्या पोस्टें हैं, कितनी क्या वैकेंसी है, आपको यहाँ पर जानकारी मिल जाएगी। जिस पोस्ट के लिए आपको फॉर्म अप्लाई करना है आप कर सकते हैं, लेकिन ये याद रखना है आपके पास उस स्टेट का मूल निवासी होना चाहिए, तभी आप उस स्टेट में फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो भैया ये थी पूरी डिटेल में जानकारी इसके नोटिफिकेशन के बारे में। अब आप ये सोच रहे होंगे भैया इतनी जानकारी दे दी, अब हमें ये भी तो बता दीजिए कि हमें इसके फॉर्म को कैसे फिल करना है। तो इसके लिए आप हमारी लेफ्ट साइड वाली वीडियो को देख सकते हैं, जिसमें मैंने डिटेल में इसके फॉर्म को फिल करने की प्रोसेस बता रखी है। और अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है इसमें फोटो डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करने में, तो आप राइट साइड वाली वीडियो को जरूर देखें।